ज्ञान और दर्शन ये दोनों जीव के अपृथक भूत स्वभाव हैं। इन दोनों का निश्चल और निर्मल अस्तित्व है, वही चारित्र कहलाता है। यद्यपि यह जीव निश्चय नय से स्वभाव में नियत है, फिर भी परद्रव्यों के गुण पर्यायों में रत होने के कारण पर समय रूप हो रहा है। जब यह जीव स्व समय को करता है, परद्रव्य से हटकर स्व स्वरूप में रत होता है, तब कर्म बंधन से रहित होता है। जो जीव राग से परद्रव्य में शुभ और अशुभ भाव करता है, वो अपने चारित्र से भ्रष्ट होकर पर चारित्र पर समय का आचरण करने वाला होता है। आत्मा के जिस भाव से पुण्य और पाप कर्म का आश्रय होता है, उसी भाव से यह जीव पर समय का आचरण करने वाला होता है। जो सारे परिग्रह से मुक्त हो, पर द्रव्य से चित्त हटाता हुआ शुद्ध भाव से आत्मा को जानता और देखता है, वही जीव स्व समय का आचरण करता है। जो परद्रव्य में आत्मा भावना से रहित होकर आत्मा के दर्शन ज्ञान रूप विकल्प को भी निर्विकल्प अभेद रूप से अनुभव करता है, वह स्वयं समय का आचरण करता है। धर्म आदि द्रव्यों का श्रद्धान करना सम्यक दर्शन है। अंग और पूर्व में प्रवृत्त होने वाला ज्ञान सम्यक ज्ञान है और तप धारण करना सम्यक चारित्र है। इन तीनों को एक साथ मिलकर व्यवहार मोक्ष मार्ग है। निश्चय से जो आत्मा सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चारित्र से तन्मय हो, अन्य द्रव्यों को ना करता है न छोड़ता है, वही मोक्ष मार्ग है। अब तक के कथन से निश्चित होता है कि जो जीव पर पदार्थ से भिन्न आत्मस्वरूप में चरण करता है, उसे ही जानता है और देखता है, वही सम्यक चारित्र, सम्यक ज्ञान और सम्यक दर्शन है। चूंकि वह पुरुष आत्मा समस्त वस्तुओं को जानता है और देखता है, इसलिए अनाकुलता रूप अनंत सुख का अनुभव करता है। ऐसा भव्य जीव जानता है, श्रद्धान करता है, परंतु अभव्य जीव ऐसा श्रद्धान नहीं करता। सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चारित्र मोक्ष का मार्ग हैं, इसलिए सेवन करने योग्य हैं, धारण करने योग्य हैं, ऐसा साधु पुरुषों ने कहा है। और यह भी कहा है कि उक्त तीनों यदि पराश्रित होंगे तो उनसे बंध होगा और स्वाश्रित होंगे तो मोक्ष होगा। यदि कोई ज्ञानी पुरुष अज्ञानवश वश ऐसा माने कि अरहंत भगवान की भक्ति के द्वारा दुखों से मोक्ष होता है तो वह परसमय है। अरिहंत, सिद्ध, चैत्य, प्रवचन, मुनि समूह आदि और भेद विज्ञान आदि की भक्ति से युक्त हुआ जीव बहुत पुण्य बंद करता है, परंतु कर्मों को क्षय नहीं कर पाता। जिसके हृदय में परद्रव्य संबंधी थोड़ा सा भी राग विद्यमान है, वे सारे शास्त्रों का पारगामी होने पर भी स्वकीय समय को नहीं जानता।
शुद्ध आत्मस्वरूप के सिवा अन्य विषयों में होने वाला जिसका चित्त संचार नहीं रोका जा सकता है, उसके शुभ अशुभ भावों से किए हुए कर्मों का संवर नहीं हो सकता। इसलिए मोक्ष अभिलाषी पुरुष निष्परिग्रह और निर्ममत्व होकर परमात्म स्वरूप में भक्ति करता है और उससे मोक्ष को भी प्राप्त होता है। जीव अजीव आदि नव पदार्थ तथा तीर्थंकर आदि पूज्य पुरुषों में जिसकी भक्ति रूप बुद्धि लग रही है, उसका मोक्ष भी बहुत दूर है। भले ही वह आगम का श्रद्धानी हो और संयम तथा तपश्चरण से युक्त क्यों ना हो। जो अरहंत, सिद्ध जिन प्रतिमा और जिन शास्त्रों का भक्त होता हुआ उत्कृष्ट संयम के साथ तपश्चरण करता है, वह नियम से देवगति को प्राप्त करता है। इसलिए मोक्ष का इच्छुक किसी भी बाह्य पदार्थ में कुछ भी राग ना करे, क्योंकि ऐसा करने से वह वीतराग होता हुआ संसार समुद्र से तर सकता है। जिसमें द्वादशांग का रहस्य निहित है, ऐसा ही Panchastikaya का संग्रह करने वाला संक्षिप्त शास्त्र JinVaani की भक्ति से प्रेरित होकर मोक्ष की प्रभावना के लिए कहा गया है।